हलो फ्रेंड्स, वेलकम इन अवर यूटूब चार्णल, आज के लेक्चर में हम देखने वाले हैं मेकेनिजम आपसेल इंजूरी, जिसमें फर्स्ट मेकेनिजम है हाइपोग्जिया, हाइपोग्जिया मतलब हाइपो मिस डिक्रिट्स, आइपोग्जिया मिस ऑक्सिजल, ऑक् हमारी नॉर्मल सेल को लायू करने के लिए ओक्सिजन की ज़रूरत पढ़ती है, जो हम रेस्पारेशन के थ्रो लेते ही। तो उस ओक्सिजन की वजह से हमारी पूरी बॉर्डी फंक्शन करती है। अगर oxygen नहीं है तो हमारी body नहीं, cell नहीं, organ नहीं, कुछ भी नहीं oxygen है तो हमारी body है, cell है, organ से, tissues है तो इसी oxygen की कमी से cell को जो injury होगी उसके बारे में हम आज के lecture में पढ़ने वाले हैं तो first है है हमारी normal cell, अगर उसे oxygen में कमी हो गई या फिर cell को oxygen फ्रोवाइड नहीं किया तो normal cell को oxygen की decreasing की वज़से कितने सारे disadvantages होगे और उसके वज़से cell को कैसे injury होगी वही हम देखेंगे तो हमारी normal cell को हमने injury कर दिया अब हमारी normal cell injury हो चुकी है तो इसमें changes होगे firstly तो क्या होगा है हैपोगजिया मतलब oxygen decrease हो जाएगा cell में oxygen की decrease होना तो oxygen level body में decrease हो जाएगा तो फिर उस oxygen की वज़से क्या होगा ओ oxygen हमारे cell में से किसके पास जाती है तो ओ oxygen हमारे cell में से जाती है माइटोकॉंड्रिया के पास किसले जाती है तो माइटोकॉंड्रिया उस oxygen को एनर्जी में convert कर सके अब माइटोकॉंड्रिया का another name क्या है पावर हाउस आप सेल पावर हाउस आप सेल अब जैसे हमारे घर में electricity अगर electricity नहीं हो तो पंका नहीं चलता बिजली नहीं होती कुछ भी नहीं टीवी नहीं चलता फिर या फिर आपने मोबाई को चार्जिंग नहीं होती तो उसी तरह जैसे electricity हमारे हाउस की पावर हाउस है जैसे ही mitochondria energy form करती है और अगर वही oxygen सेल में कमी हो जाए oxygen की कमी हो जाए तो वो firstly affect करेगा on mitochondria मतलब ही हमारी next stage क्या आएगी mitochondria को affect होगा तो second क्या होगा mitochondria affect होगी और जिसके वाज़न से हमारे body में जो energy है in the form of ATP वो भी decrease हो जाएंगे energy की formation भी decrease हो जाएंगी मतलब in ATP कम form होगे अब हमारे body के heart function को maintain करने के लिए energy चाहिए heart function जैसे heart beat हो या फिर कुछ और भी हो cell के heart part के function को maintain करने के लिए और उसका proper functioning करने के लिए हमें ATP चाहिए और वही ATP reduce हो गया किसकी वज़े से oxygen की कमी की वज़े से तो फिर क्या होगा इसकी वज़े से अब हमारे cell के जो membrane से उस पर affect करेगा वो हमारे cell के membrane पर effect करेगा तो क्या effect होगा जो हमारे membrane के उपर pumps होते हैं है हमारे membrane के उपर pumps होते हैं जिसमें firstly होता है sodium potassium mitochondria में ATP की कमी की वज़े से हमारे cell की membrane effective हो जाएगी और उसके वज़े से क्या होगा जो हमारे cell में दो pump है जो pump है फर्स्ट है हमारा sodium potassium pump sodium potassium pump और second है calcium pump अब sodium potassium pump से क्या होता था हमारे सेल में से sodium potassium pump sodium बाहर डालता था और potassium अंदर लेता था अब sodium potassium pump पर effect होगा cell membrane पर effect होगा उसकी वज़े से sodium potassium pump पर भी effect होगा तो फिर क्या होगा जो sodium सेल के बाहर होना चाहिए उस सेल के अंदर ही produce होगा form होगा और पूरे सेल में sodium increase हो जाएगा तो फिर उसकी वज़े से क्या होगा इसकी वज़े से सेल में sodium increase हो गया अब पता है आपको जहाँ sodium होता है वह खुद बखुद आ जाता है अगर हमने salt लिया नमक लिया और उसे air में खुला छोड़ दिया तो वह साल्टे से वह एयर से air के थ्रो moisture एपसॉब करता है एयर के थ्रो moisture एपसॉब करता है उसी तरह सेल के अंदर यानि सोडियम की मात्रा बढ़ जाने से फिर सेल में ओटर का लेवल बढ़ा देता है मतलब फिर हमारे सेल में water की मात्रा भी बढ़ जाती है सोडियम की वज़े से water भी बढ़ जाता है और फिर सोडियम और water कंबाइन होकर हमारी सेल स्वेलिंग होती है मतलब अगर हमारी नॉर्मली सेल एसी है नॉर्मली सेल एसी है तो इनके इफेक्ट की वज़े से हमारी सेल के साइज में increase हो जाएगी हमारी सेल की साइज ये उसकी proper साइज है और इसके इफेक्ट वज़े से ये जो बाद में बनी है ये उसकी बाद में जो स्वेलिंग होकर बनी है ओ साइज है तो सोडियम की वज़े से हमारे सेल की साइज increase हो जाएगी और फिर increase होने के बाद सिडॉसिस होता है जो माइटोकॉंड्रिया के त्रो होता है जिसके वज़े से सेल में एसिर की लेवर बढ़ जाती है और वो हमारे नूक्लीक ऐसिर फर इफेक्ट करता है और उसे डामेज कर देता है नूक्लीक ऐसिर को डामेज कर देता है और फिर उसमें DNA कंप्लिंग हो जाता है गाड़ा हो जाता है DNA और फिर ए सब होने के बाद mitochondria की वज़े से सेल में एजो सारे changes होने के बाद जो हमारे यहाँ पर लाइसोजोमल बैक्स होते है माइट्रोकॉंड्रिया की इनप्रापर फंक्शन की वज़े से यह माइट्रोकॉंड्रिया बैक्स भी रप्चर हो जाते हैं और यह पूरे सेल में फैल जाते हैं तो फिर लैक्टिक असिडॉसिस के बाद में हमारे सेल में लाइसोजोमल एंजाइम्स एक्टिवेट होते हैं उसकी वज़े से हमारी सेल और भी स्वेलिंग होने जो लगती है इस तरह से हमारे यने पंप के इंफ्रापर फंक्शन से सेल में एक्टेंजिस होते हैं और से इंजूर होती है अब नेक्स्ट पंप है हमारा सेल मेंब्रेन के उपर सोडियूम पोटेसियूम के साथ साथ कैल्सियूम पंप्स भी प्रेजेंट होती है Calcium pumps भी present होती है जो cell के अंदर से calcium release करने के लिए या फिर mitochondria में calcium absorb करने के लिए use पूर होती है Calcium हमारे cell के लिए बहुत disadvantage effect लाता है और इसलिए या तो फिर cell में mitochondria में absorb होता है या फिर वो cell से release होता है और release होता है वो calcium pump से calcium body से cell से release किया जाता है या तो वो mitochondria में absorb किया जाता है mitochondria में या फिर वो release किया जाता है CA pump से cell के बाहर mitochondria को effect हो गया ATP का production decrease हो गया उसकी वज़े से जो calcium pump उसे energy नहीं मिली किसके लिए CA को बाहर release करने के लिए या ओही इतना sensitive हो गया कि उसके पास कोई भी ताकत अब नहीं है mitochondria में ATP का formation decrease हो गया मतलब एक तरह से हमारी energy level decrease हो गई और cell में हर function perform करने के लिए energy चाहिए उसी तरह calcium को cell से बाहर डालने के लिए भी calcium pump को energy चाहिए जो cell में present नहीं है तो उसी वज़े से अब calcium pump अपने कुछ disadvantages दिखाएगा cell को कैसे cell को ensure करकर अब ओस cell में absorb भी नहीं होगा और release भी नहीं होगा cell से तो अब calcium pump क्या करेगा cell के अंदर calcium का accumulation level बढ़ाएगा क्या हो गया? calcium pump का function improper हो गया calcium level cell में increase हो गया cell में calcium increase हो गया उसके वज़े से calcium accumulation हो गया calcium accumulation की वज़े से कुछ enzymes activate होंगे calcium accumulation की वज़े से अब cell के अंदर कुछ enzymes activate होंगे जिसकी वज़े से हमारी cell जो येने pump की वज़े से थोड़ी फार भी बची थी डामेज होने से अब और calcium pump की वज़े से पुरी तरह से डामेज हो गया डामेज हो जाएगी अब कौन-कौन से enzyme calcium pump release करता है या फिर activate करता है तो उसमें से अब आपको तो पता ही है हमारी cell की जो मेंब्रे ने वो किस से बनी है फॉस्पोलिपीड से calcium accumulation की वज़े से calcium pump enzyme activate करते है फिर्स्पोलिपीड जिसकी वज़े से हमारी cell की मेंब्रेन डाइजेस्ट होना शुरू होती है फॉस्पोलिपेड मतलब फॉस्पोलिपीड से हमारी cell मेंब्रेन बनी हुई है और फॉस्पोलिपेड एंज़ेस्ट की वज़े से cell मेंब्रेन डाइजेस्ट होना शुरू होती है सेकर्ण एंज़ाइम है एंडोनुकलिपेड हमारी नुकलिपेड के अंदर जो नुकलिपेड का डीने है उसे डाइजेस्ट करने का काम एंडोनुकलिपेड एंज़ाइम करता है जो हमारी नुकलिपेड को डाइजेस्ट करता है और जिसके वज़े से डीने डाइजेस्ट ह जो निउट्रियस में प्रेजेंट होता है और थर्ड है प्रोटियेट जिसकी वज़र से हमारे बार्डी के सेल के अंदर के जो एंडोप्लाजमिक रेटिकुलम है और डाइजेस्ट होना शुरू होती है जिसमें हमारे प्रोटीन का फंक्शनिंग होता है सिये पंपने जो एंजाइन एक्टिवेट किये उसका फर्स्ट है फॉस्पोलिपिन जो मेंब्रेन को डाइजेस्ट करता है फिर अब हमारे सेल की मेंब्रेन डिजेनरेट हो जाएगी उसके अंदर सिर्फ नुक्लियस और ओ बचेगा माइटोकॉंड्रिया ग्वाल्गी कॉंप्लेक्स फिर एलाइसोजों सैक्स राइबोजों सेल और डामेज हो गई डाइजेस्ट हो गई जिसके वजह से अब डियने भी डामेज हो जाएगा?!" पुरी तरह से डियने डाइजेस्ट हो जाएगा rough endoplasmic reticulum और गाल्वी आपड़ाटस को डैमेज करते हैं प्रोटीज एन्जाइम और इन दोनों का फॉंक्शन होता है प्रोटीन सिंतेसिस करना प्रोटीन सिंतेसिस प्रोटीन की फैक्टेरी rough endoplasmic reticulum को केते हैं जो प्रोटीन सिक्रिट करते हैं और उसी protein को digest करने के लिए C.A.Perm Protease Enzyme Activate करता है तो इस तरह से हो गई हमारे पूरे सेल के अंदर की हाइपोगजिया मेकानिजम जिसके वज़े से नॉर्मल सेल फर्स्टली ऑक्सिजन की कमी से नॉर्मल सेल इफेक्ट हो जाती है फिर ऑक्सिजन की कमी होती है उसके वज़े से माइटोकॉंड्रे का functioning भी कम हो जाता है functioning improper हो जाता है ATP की synthesis भी कमी हो जाती है जो energy level body की कम हो जाती है फिर उसकी वज़े से हमारे सेल मेंब्रेन को इफेक्ट होता है cell membrane पर effect होता है और फिर cell membrane पर जो pump से उन पर भी effect होता है तो first pump है sodium potassium pump जो sodium को cell के बाहर वेजने का और potassium को अंदर लाने का काम करता है और इसे ये पंप डैमेज हो गया और जिसकी वज़र से सोडियम का रिलीज होना स्टॉप हो गया और वो सेल के अंदर ही ग्रोकर में लगा मतलब सोडियम की लेगल सेल में इंक्रिस हो गई तो सोडियम को अफिनिटी है वाटर की तो फिर सोडियम के साथ साथ वाटर को भी सेल के अंदर ले लिया जिसके वज़र से हमारी नॉर्मल सेल स्वेल हो गई और उससे इंजूरी आ गई फिर माइटोकॉंड्रिया के इंप्रोपर फुंक्शनिंग की वज़र से ग्लुकोस ग्लाइकोलिसिस में कनवर्ट हो गया लेकिन आगे की प्रोसेस के लिए जो ओक्सिजन चाहिए था उसकी कमी की वज़े से ग्लाइकोलिसिस लैक्टिक असिडासिस में कनवर्ट हो गया माइटोकॉंड्रिया में ग्लुकोस के बाद ग्लाइकोलिसिस होता है ग्लाइकोलिसिस के बाद ऑक्सिजन की कमी की वज़े से ग्लाइकोलिसिस की अगली प्रोसेस लैक्टिक असिड हो गई जो होनी चाहिए थी क्रेप साइकल और उसके बाद ETC तो ऑक्सिजन की कमी की वज़े से क्रेप साइकल में कनवर्ट होने से पेले ही लाइकोलिसिस लैक्टिक असिड में कनवर्ट हो गई और जिसकी वज़े से सेल में असिड की लेवर बढ़ गई और इसी असिड की वज़े से नुकलिक असिड में डैमेज आ गई और फिर उसके बाद nucleic acid damage होने के बाद, पूरी cell damage होने के बाद, lysozome ने अपने enzymes activate कर दिये और उस वज़से cell पूरी तरह से injure हो गई और second pump था calcium pump calcium pump क्या करता है, calcium का mitochondria में absorb करने का या फिर cell से release करने का काम calcium pump से होता है अब mitochondria damage हो गई, उसके वज़े से calcium pump पर भी effect हो गई और फिर calcium की level cell में increase हो गई और जिसके वज़े से calcium का accumulation हुआ in cell में और फिर calcium pump ने enzymes activate के, जो है three enzymes activate के first care phospholipage जो हमारे cell के cell membrane को digest करता है फिर endonucleate जो DNA को digest करता है और फिर protein जो endoplasmic reticulum को digest या फिर जो proteins को digest करता है जो form होते है इन endoplasmic reticulum में और इस तरह से hypoxia body के cell को damage करता है और फिर a normal cell injure cell में convert हो जाती है